असलाम लेकूं, वेलकम टू लाइवली कुकिंग, आज हम बनाएंगे होट और सौर सूप रेस्टोरान स्टाल, बहुत ही सिंपल और बहुत ही एजी रेसिपी है, इसके लिए सबसे पहले हम एक बरतन लेंगे और इसमें दो खाने की चम्मच, तेल डालकर गरम करेंगे, अग दो से तीन लेस्न के जवे लेकर आप इसे कूट लें या फिर करश कर लें, चिकन की यखनी हम इसमें एड़ करेंगे, दो लीटर, ये सिंपल चिकन की यखनी है, इसमें कोई नमा, कोई लेस्न वगरा कुछ भी नहीं है, आधा चिकन लेकर मैंने इसे उबाल लिया था, तक के मैंने रेशे कर लिये हैं, वो भी हम इसमें एड़ करेंगे, तकरीबन एक कप चिकन के रेशे हमने इसमें एड़ कर लिये हैं, अब हम इसमें एक चिकन क्यूब शामिल करेंगे, एक अदद तोड़ कर, या फिर आप इसमें चिकन पाउडर भी शामिल कर सकती हैं, वन टी इसजाएों में एक कप बाडी कटी होई गाजर शामिल करेंगे। एक कफ रड़ी हम इसे कुबस कापवडर हम एक पे आरक शामिल करेंगे। साथ ही हम इसमें काले मिर्श का पाउडर एड़ करेंगे टू टी स्पून चानी सॉल्ट वन टी स्पून या उप्शनल है अगर अवैलेबल नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं इसे तक्रीबन एक मिनट के लिए हम उबालेंगे बहुत ज्यादा आपने इसे उबालन नहीं है क्योंकि सबजी नरम पर जाती है तो टेस्ट में अच्छा नहीं लगता अब हम इसमें बंगोबी एड़ करेंगे बंगोबी मैंने स्टार्ट में इसलिए अड़ नहीं किया क्योंकि ये बहुत ही जल्दी पक जाने वाली सबजी है बहुत ही नरम पर जाती है तो अ अब हम इसमें एक कप बारी कटी हुई बंगों भी शामिल करेंगे, मिक्स करेंगे, और अब हम इसमें चिली सॉस शामिल करेंगे, चार खाने की चम्मच या फिर एक चोथाई कप, विनेगर यानिकि सफ़ेद सेरका हम इसमें शामिल करेंगे, एक चोथाई कप या फिर चार वड़े खाने की चम्मच, स्वाइस सौट हम इसमें शामिल करेंगे, दो खाने के चम्मच, quelqu应 केचप हम इसमें शामिल करेंगे, तक्रीबन दो टेबल स्पोन, यानिकी दो खाने के चम्मच, और इसके बाद हम इसे एक से दो मिनट पकाईज़, सबजियों को हमने बहुत ज्यादा कुक नहीं करना दो मिनिट के लिए हमने इसे उबाल लेना है अब हम इसमें कॉन फ्लोर शामिल करेंगे ये आठ टेबल स्पून कॉन फ्लोर है जिसे मैंने आधा कब पानी में घोल लिया था थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें शामिल करूंगी कॉन फ्लोर कंपनी पर डिपेंट करता है कि आप कौन सी कंपनी का यूज़ कर रही है तो आप इसे थोड़ा थोड़ा ही करके शामिल करें जब तक कि आपकी डिजार कॉनसिस्टेंसी ना आनी शुरू हो जाए एक दम से आपने इसमें शामिल नहीं करना क्योंकि मैं आपको 8 टेबल स्पून बता रही हूँ हो सकता है जो मैं कॉन फ्लोर यूज़ कर रही हूँ ठिको या फिर इसमें विरियेशन होती हैं तो आप बनाकर थोड़ा थोड़ा करके शामिल करें जब तक कि आप देखना लें कि ये आपके डिजार कॉनसिस्टेंसी है तो ये ठिक हो चुका है अब हम इसमें अंडे की सफेधी शामिल करेंगे 3-4 अदद हम अंडे की सफेदिया लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हम इस तरह इसमें एड़ करते जाएंगे बहुत ज्यादा आपने से मिक्स नहीं करना हलका-हलका सा चम्मत चलाते हुए आपने से मिक्स करते जाना है ये सूप हमारा रेडी है अब हम इसे डिशाओट करेंगे डिशाओट कर लेने के बाद आप इसे अपने मर्जी के सास के साथ सर्फ कर सकती है वैसे तो इसे किसी भी सास की ज़रूत नहीं होती क्योंकि ये खुद परफेक्टली बना हुआ होता है अमीद है आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी अगर आपको मेरी रेसिपी एची लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरी रेसिपी को शेर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग अला हाफिस